नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स एंट naught के लिए सब्सक्राइब करें शानल्स एंटर्टेन्मेंटर्टेन्मेंट के मिलाओ चानल्स एंटर्टेन्में म हमक्रोटेन्मेंट झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झांज इझाख सोई में अे ते मुल बखो. Feng Shaka Ná ी Nára bakshaka Néra nára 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 bakshaka Nára bakshaka Na-ra-na-la-la-na-la Na-ra-na-la-la-la कॉंग्रेड्स तुम सबको ले आए सर ये लोग बहुत खतरनाक हैं मैंने बहुत मेहनत से इने संभाला था ये सब लोग बहुत ही खतरनाक जानवर हैं इन कुटों को संभालना हमारे ही नसी में लिखा था क्या करें सर एक बात कहूं सर सावधान रहिएगा पांच साल तक तुम लोग ट्राइल पीरियड में थे वह आज खत्म हो गया अब तुम लोगों को कड़ी सजा मिलेगी तुम सब अपतेदी हो तुम लोग साथ नहीं रह सकते हम तुम लोगों को भी बैरिक में शिफ्ट करेंगे खाना पीना और वहीं पर रहना अगर तुम ल आप टुम लोगों को भी बैरिक में शिफ्ट करो यह सर्व कि दो कि अहत्가, बचलागे बचला दूदा है, और ने हैं गडेर… ए चल आगे चल यहां यह तो शांती से जिन्देगी चिलो समझे साब जी हमें यहां से बाहर निकाल दीजिए कितना पैसा चाहिए उतना देंगे कहा देना है कैसे देना है कहा पहुचाना सब तुम्हारी तरह मुझे भी जेल की हवा खाने के लिए मजबूर मत करो अगर कोई यहां से भागने की कोशिश करेगा ना फूली मार दूंगा यहां रहना है तो शांती से रहना अच्छा काम करोगे तो मढ़ने के बाद भी लोग तुम्हें याद करेंगे समझे सब्सक्राइब इन्हें भी बैरक्त में लॉग करके रिपोर्ट कर दे रहा ठीक है सब चल अ मेडम एक बीड़ी दे दो मैडम है चूप रहे तो लड़की बात करने की तमीज नहीं किससे क्या मांगना मालूम नहीं के तुझको साली तुझके क्या रहे हां अभी तर इसकी इंक्वाइरी हो रही थी आससाजा शुरू हो गई इसलिए इसे यहां लाए गूर रही है आची तरह से बैठा बल्ला डुल्ला बंद कर अ अ गुद्ममा अधिस वाइल तो प्रिविश्यक्षिन आपके लिख अप्याए कर दिया कर दिया आपके लिखे आर्टिकल से असंबली में आपोजेशन पार्टी के लोगों ने एकदम हंगामा कर दिया सरकार अगर इक्वालिटी ना दे तो हम चुप कैसे रहेंगे सर हज यात्रा के लिए फंड रिलीज करेंगे काशी यात्रा के लिए नहीं हैसे कैसे चलेगा यह लोग सिफ एक कम्यूनिटी का ख्याल रखते हैं दूसरे की परवाई नहीं करते बस यही बात सामने लाने के लि सकते हैं पर मेरी राही यह हैं कि यह लोग निरदोश है I think we need to dig into it अभी मैडम It's over इतने सालों के वाद विवाज से और जिसस से It's proved They are a bloody cold blooded criminal to the court ये तुम्हारी सोच है संध्या जरूरी नहीं है कि तुम्हारी सोच सही हो वो लोग इनोसेंट है आपकी नजर में ऐसा आपको लगता है ये सच है शायद तुम ठीक कह रही हो पर जो भी है हम धून लेंगे सर Don't waste your time These people are not for sympathy उन लोगों का साथ देने के लिए कोई नहीं है लेकिन आप क्यों साथ दे रहे हो अभी Exactly You raise the point This is the reason, सर इनके आगे पीछे कोई नहीं है So, they have been framed You mean to say all the witnesses are created अभी? Maybe सब created हैं ये तो हम नहीं कह सकते लेकिन ये असी केस में कितने गवाव मिले जानते हो सर? केवल बारा या तेरा मैंने सही कहा ना संध्या माडम हम जब असी कतल हो रहे थे तब पोलिस डिपार्टमेंट क्या कर रहा था सर? अभी एक मिनिटप हां अभी आर यू सीरियस ये किस तुम हैंडल करोगी हम येस इस केस में तुम जो नहीं जानती वो मैं अच्छी तरह से जानती हूं लट मी ट्राइब देर विस न्यू बिगिनिंग इन एवरी एंड यूनो अरे आए बैडम आए बैठी ना प्राइम रिपोर्टर आपकी दुकान में सारा माल चोरी का है चोरों से माल खरीटते हैं आप देखो सारा समान डूपलिकेट है कुछ भी ओरिजनल नहीं लोगों को क्यों फसाते हो स्मगलिंग भी करते हो अरे मैडम अरे क्या बोल रही है आप तो पूरी फिल्म ही बाते कर रही है मैडम ट्रेलर तो मैं बना चुकी हूं अब फिल्म बनाने का टाइम है मोहनलाल सीधा मुद्दे की बात करती हूं छे साल पहले हुई रेड में पन्नालाल सेट के साथ आपको भी अरेस्ट कर लिया गया अब आप जो भी बोल रही है हमें तो समझी नहीं आ रहा है मैडम आप यहांसे निकल जाहिए यहांसे मेरी बात आपको समझ नहीं आ रहे हैं ना समझ आएगी समझ आएगी एक दिन जब समझ आए तो इस नंबर पर फोन करना गूर्णिंग गूर्णिंग देखके शोगट मॉनिंग पूर्णिंग सर्ट के अगल में अगल इस मीठाई किस खुशी में नियुक्त यह प्रादी को अगर सजा मिले तो कोई भी पुलिस सलेब्रेट नहीं करता बट इस केस में अगर हम लोगों ने सेलिब्रेट नहीं किया तो गलत होगा क्या कहते हूं लेकिन क्यूं सर ये क्रिमिनल लोग अंदर रहेंगे तो ही बाहर के लोग आराम से जीएंगे हम हाँ सर अलो सर यहां पे कोई प्रेस रिपोर्टर आई थी मुझसे मिलने के हम पुलिस वालों के निशाने पर हमेशा ही रहते हैं वह में मारना चाहते हैं कुस तो प्लैन करना पड़ेगा बाई ऐसे नहीं चलेगा तौना गलती किए इन लोगों ने हमें हासी के सजा दे दी यहां से हम आराम से भाग सकते हैं यहां लोग भी बहुत कम है उपरवला क्या करेगा हमें खुद को कुछ करना पड़ेगा कोई भी आके हमें यहां बचाएगा नहीं हमें अपने आपको बचाना पड़ेगा नहीं तो सब मरेंगे ये बात तो तुमने सही कही, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा लेकिन यहां से भागेंगे कैसे? जेल में अगर हम रहेंगे, तो वो हमें मार देंगे इसलिए हमें इस जेल के बाहर निकलना होगा ये जो उपर तारे हैं, उसमें करंट है अगर हमने उसे चू लिया, तो मरेंगे सरकार तो हमें फासी की सजा देने वाली है है ना? तो हम यहां से भागेंगे तेरी तो, क्या रहे कमीनों, तो तुम लोग यहां से भागने का प्लैन मना रहे हो हां, इतना असान नहीं है, तुम्हारे लिए हम अपनी जिन्दगी जोखम में नहीं डाल सकते तुम्हारी जगा हमें जेल का कुली बनके रहना पड़ेगा चलो ठीक है, हाँ ठीक है, चलो रहे हाई अभी हम, तो फिर, तो वो डी गैंक के सीधे साधे बिचारे लोगों का रिसर्च कहा तक पहुँचा हम, I know, nothing will be happen पास सालों से ये लोग कितने ख़दरना क्रिमिनल हैं मैं जानती हूँ वो इनोसेंट है, ये प्रूफ करने के लिए क्या बाकी है अभी हाँ हाँ, the less you know, the more you believe इस केस में भी ऐसा ही है हमें इसके बारे में जानना है लेकिन थोड़ा गहराई से कोई भी क्राइम प्रूफ करने के लिए सबसे मुख्य क्या होता है circumstantial evidence this followed by fingerprints, weapons and DNA जिसमें होता है sperm test, blood test and hair analyzation इसमें से कोई भी match होना चाहिए लेकिन हमें इस केस में कुछ भी नहीं मिला अगर कुछ मिला तो eye evidence and ornament matching इन दोनों में क्या मिला? ये दोनों तो कभी भी किसी वक्त बदल सकते हैं as you know अगर ये दोनों में से कोई भी जूट निकले तो the whole case is ये तो मुझे भी पता है वैसे तो सभी इस बात को जानते हैं ये गैंग लोगों को अरेस्ट करने से पहले इन लोगों पर F.I.R. फाइल करके कोट में प्रोड्यूस करने के लिए 45 दिन तक पोली स्टेशन छोड़के दूसरी जगाएने रखा गया क्यू रखा गया? कहां रखा गया? इन लोगों ने क्या किया था? मैं ये सब अच्छी तरह से जानना चाहती आप मुझसे मिलने यहां मताईए नहीं तो यहां मेरी जान का खत्रा है पैसो की लालच में तुमने जूट भी बूला होगा न? मैडम, आपको क्या लगता है? सिर्फ महनलाल को ही टॉर्चर किया गया उनके साथ साथ मुझे भी बहुत ज़दा टॉर्चर किया गया मैंने बहुत परिशानी सही है जो मैं आपको बयान नहीं कर सकता अगर ये बात तुमने किसी और को बताया चांद से मार डालूँगा मैडम, पूछ ताज के लिए मोहनलाल को लेकर गये थे ये आपको किसे पता तुम्हारी तरह पैसे की लालच वाले दुनिया में बहुत मिल जाते हैं आप जैसे टीवी वाले और रिपोर्टर्स वो ग्यांग वाले हमारे गाव के है बोलके हमारे गाव का नाम बदनाम कर दिया है हमारे गाव की लड़कियों से कोई दूसरे गाव का लड़का शादी नहीं कर रहा है यहां रहेते थे तब ऐसा कुछ हुआ था इन लोगों के उपर छोरी के इल्जाम कटल के इल्जाम क्या आप इस बारे में जानते थे देखिए जब तक वो लड़के यहां पर थे या उनने चो इसका बिल्बकुल भी पता नहीं है सिर्फ एक नहीं मैडम चार-पांच लोगों ने मिलके मेरी बेटी की हिस्जत लूट लिए चार-पांच लोग थे आपको कैसे पता हमें तो कुछ में पता नहीं मैडम वह पापी लोग तो पुलिस वालों के साथ लेकर आये थे इसी घर में मेरी बेटी को इसी घर में हमारे आखों के सामने उसकी इदजद के चितड़े चितड़े कर दिया उन लोगों ने और हम कुछ नहीं कर भाए थे और आपकी बेटी पर मेरा मतलब जब आपकी बेटी पर अत्याचार हो रहा था तो किसी पडोसी ने देखा था गया नहीं मैडम हमने तो नहीं देखा था उस केस की इन्वेस्टिगेशन टीम में आप भी शामिल थे ना हाँ जी और मुझे इस बात पर बहुत गर्व है बहुत अच्छी बात है सर पर देखने और सुनने में बहुत फर्क होता है सर क्या कहना चाहती हैं कि वो लोग इनोसेंट हैं हाँ हो सकता है सच सामने आये तो सब पता चल कठोर सजा देला दे कानून की हिफाज़त गुडवर्ड उन्हें अरेस्ट नहीं किया उन पर फायर फाइल नहीं किया और कोर्ट में प्रोड्यूस भी नहीं किया तो अनोफिशली उन लोगों को कहां रखा था सर क्राइम रिपोर्टर इस महिने के विच्टर लिस्ट को चेक करके फाइल करना आई विल लुक अफ्टर सर्थ सर्थ स्क्यूज में यस थैंक्यू सर्थ हाँ बैठ ये थैंक्यू अभी व्यक्ति येस सर्थ मीडिया से यह राइट आप किससे मिलना चाहती हो नोटेरियस डी गैंग वालों से वो नोटेरियस है या इनुसिंट है ये बात वक्त ही पताएगा सर्थ आप लोग मीडिया वाले हो हम एक तरफ की सोचते हैं और आप दूसरी तरफ चले जाते हो सुनो मेडव पांच साल की मैनत है जब हमने उन् दूस किया कोट ने उन्हें आसी की सजा दी है और आप उन लोगों को विचारा कह रही है क्या करें सर हमारा काम ही ऐसा है हम इने इस तरह खुला चोड़ दें तो आप विरपन को भी विचारा कहेंगी समाज सिवा के नाम पर आप उन्हें अवाड दिला देंगी कभी नहीं जैराम सर अगर आपने अपनी इतनी साल की सर्विस में किसी भी बेगुना को सजा नहीं दी होगी तो मैं यह काम छोड़ दूंगी पर्मिशन दे दिया जाकर मिल लीजिए थांक यू सुनो चंदर इन्हें अंदर जाने दो हालो ठीक है चंदर यह सब्सक्राइब को आपको बुलाएं आई क्या हुआ सब्सक्राइब पर्मिशन कैंसिल हो गई वाट ऐसे कैंसिल ओल अफ एमर्जंसी मैडम समझने की कोशिश करिये कैंसिल हो गई बस हालो मैं जराम बोल रहा हूं हां सर बोलिए अभी व्यक्ति नाम की रिपोर्टर डी गंग से मिलने के लिए थी जाने दीजे सर ये सब हमारे लिए आम बात है अगर कोई बी बात हो तो वो खुद सीरियसली डील करती है सर अभी वो डी गंग को नहीं छोड़ेगी वो केस को री इन्वेस्टिगेट करने के लिए बहुत जोश में है कल के रेप और मर्डर में आप किसी को बताना नहीं इसी सीक्रेट ही रहने दो आपको एक बात बताता हूं सर डी गैंग के संबन में और सारे विटनेस के संबन में वो सारे ओफिसस को मिलती रहती है सर एनिटाइम वो आपसे भी मिल सकती है सर खास करके 41 लोग की आपने जो इंक्वारी की थी ये बात उसे भी पता चल गई है सर वो इंक्वारी करके ही चोड़ेगी सर वो डेंजर है सर आप सेरा होश्यार रही है तुम जल्दी उठके तैयार है ना दूसरे जेल में ले जाने का मतलब है कि तुम लोगों के सामने मौत खड़ी है इसलिए वो लेकर जा रहे हैं हलो बोलो क्या हुआ रहे हैं पर लोगोई कोई उल्हाँ के रेगी हैं और प्रुम जल्दी परीव क्यों छीफट कर दिया है सर। य। जल्दी फासी कहें रहेत builder लिय। Creator जोई मुझा एक निए लुग में आपोईमें एक जए में पॉट्माइम्तन चाहिए को एक जाए और निए जे रावा एक जा एक प्साद को आप एक जो सुटते में पॉटेश रखाविए इस ताम एक इनल एक अश्रकिया एक यूटेश रहे रहुंग आप चलो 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 यह लोग कौन है लग अच्छा संद्धारा अच्छा संद्धारा आप आप इस ते क्या हो रहा है ज़र काने में रिया नहीं मिलेगी चुपकर चुपकर क्या सराब भी GUY कêu की सुनो मेरे प्यारे वाधियों इस नियू भैर्टि जेल में तुम लोग रह रहे हो यहाका किसी को पता नहीं यहां का कानून मेरे हाथ में है तुम लोग गेड के आगे नहीं जा सकते यह यहीं खाओगे यहीं पीओगे और यहीं पस अंडास करोगे समझ गए अब अगर जाने अंजाने तुम लोग गेट के पास पहुंच गए तो तो समझ दो तुम्हारी जिंदगी का टाइम खात्म साथ यह आदमी पागल है क्या अरे पागल नहीं हो तो जो मैं बोलूँगा वही तुम्हें सुनना चाहिए समझ गया क्या तुम लोगों के सामने जो सीधा-सादा इंसान नमाज पढ़ रहा है ना यह बहुत शातिर है यह मुसल्मान है इसलिए नमाज पढ़ रहा है इसने कि जैसे राक्षसों का बाप है और तुम सब लोग इसके चेले तुम सब यहां पर इखटा हो गए हो अब मुझे लग रहा है कि मेरी जेल में सब राक्षस की टोली आई है इस इन सब को क्यों हमारे पास भेजा है यह तो हमारी बतनसीब है सुनो बेटा आपर वाले के बारे म में बताएगा एक लाज बारूंग आना तब समझ में आ जाएगा बाबा बनता है बाबा एक हाट बेर पीछे एक बंद करो इन लोग पर नजार रखना कि अरे तुम तो दिखने में बहुत भूली वाली दिखती हो क्या तुमने असी लोगों को मार डाला तुम्हारा नाम क्या है एए डक्कान घूरती क्या है हां एक घुसा मारे थौपड़ा पटक जाएगा एए बताना नाम क्या है यहां कैसे आई जूटा केस बना कर हमें अंदर डाल दिया हम लोग रोजी रोटी के लिए खुली का काम करते थे हमारे आगे पीछे कोई भी नहीं था इसलिए जूटे केस में फसाया प्राइए तेरी तो तेरे जैसे हरामी बहुत देखी अंदर कोई मालवाल छुपा के रखाए के यह देख रही थी इसमें शर्माने की क्या बात है यहां पे सारे महिलाए हैं यहां पे कोई मर्द नहीं है यहां सब बाल बनाके नहाके पढ़ा पहनते हैं तेरे पात जो है न वो भी हमारे पास है समझी मेरी सुन्दरी इन सब बातों में बहुत बड़ी खिलाडी है तू अच्छा यह बता पगली अपने पते का खुन करके तू यहां जेल में सड़ रही है तुझे शर्म नहीं आते तू अरे बसकर का मीनी तू किसी से कम है क्या साली तुम भी तो बहुत बड़ी खिलाडी हो जायदा आप के लिए अपनी बेटी को ही जहर देकर तुमने मार डाला ग्यान मत बाट ए लोफर बत्ता में थू जो फोजा कलमुही अरे तुम तो खोद अपने गावालों को चुना लगा कर पैसा लूटी हो और यह के लिए पर्मिशन चाहिए उन्हेंने हमें बुलाया साहम जाने दिजे ना उन को बुलाया क्या साहम ने हमें बुलाया था जाने पताने कहां से लिए दरवाजा बंद कर दे सर कितना भी बोलो उन्हें वो लोग नाटा की करते हैं ठीक है अंदर लिया उन्हें नमस्का साहब नमस्ति साहब हमारा यहां से बहुत दूर है हम वहां से आये हैं साहब हमको हमारे घरवाला से मिलने नहीं दे रहें साहब तीन हबते से यह लोग अंदर नहीं आने दे रहें साहब जब आती हैं वह वापस भेस देते हैं आज रहम कीजिए हमें अपने घरवालों से मिला तुम लोग उनसे मिलने के लिए परमिशन मांग रही हो हां उन्हें आज ही बेलगाम जेल में शिफ्ट कर दिया है कहा लिकर ग जो दो खोड़ा है कि लिए अन्हें कुछ लिए कि फ़ोगे इन सब को बाहर निकालो जलो ने बाहर लेके जाओ चलो अब आपके पैर पड़ते हैं प्रूदो फड़ते हैं अधर जोड़ों के अधर शोड़ों कि लिए वापसलने शाव पाको याज़ों कुछ ने रहते है हाँ ये डी गैंके ही लोग थे रोज चले आते हैं तंक करने के लिए ये तो आम बात है मेम साब पीने के लिए पानी दीजिए गलास सूख रहा है मेम साब थोड़ा सा पानी पिला दीजिए एक मिनिट रुको अहां हाँ अहाँ अहाँ झाल चैल थान बेस्ट प्रापल सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब सब्सक्राइब मत बताना जी सर बॉड़ी को प्रॉसमार्टम के लिए बेजो ओके सर कर दो आजएंग सुपरोग। हुआ है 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 चंद्रिका पिछले बुद्वार को तुम लोग कहां थे कोड गए थे साफ वह अकिल साब ने आने के लिए कहा था इसलिए गए थे साफ वहां कितने बज़ गए थे और बीच में वहां से कहां गए थे हम तो वकील सहाब से मिलने के लिए गए थे वहां उनका इंतिजार कर रहे थे बस उसके बाद कहीं नहीं गए साहब ऐसा है क्या हाँ साहब प्रताप साथ क्या ये लोग सही बोले हैं इसका तुम पता करो ओके साहब तुमारे आदमी लोग जेल में हैं और तुम कहती हो कि तुम लोग कोट में गए थे ठीक है कल से तुम सब यहां थाने में आके साइन करके बाद में कहीं जाओगे समझ में आया ओके निकलो निकलो यहां से आओ मालूम है यही है उमेजा आई साब आपने बहुत रेप के कैसे कि हमें बताईए है खाब हम भी पिंगे बहुत दिन हो चुका है भाई भाई इस उमेज ने आप तक चत्तिस बलात्कार कीए यह था यह तुमने जिस स्कूल में पढ़ाई किये यह वहां के प्रिंसिपल हैं तुम नालाइक लोग सिर्फ जिन्दर लड़कियों का ही रेप करते हो इसने तो मरी हुई मैलाओं के साथ भी रेप किया है समझे इसने उस चांदते हो किससे बात कर रहे हों यह बहुत ही खतरनाप गयांका है तुछ तुछ पर दिन बर ऊपर वाले कानाम लेता रहता है और की कहानिया सुनाता रहता है नालायक एक मारूंगा तुरह दिमाग हिल जाएग पागल ए वहां किया कर रहे तुम लोग है जल्दी से अंदर जा चाल जा रही हूं ना अपने आपको बहुत शाणी सा मज़ देख्या एक और दोकर ऐसा करती हो तेरे चिकने बदन को देखकर मेरा का मूड बन गया अरे यह तो बिच्चारी है तुझे तो रात होती तो मूड आ जाता है तुझे दूसरे का मेरे में डालने के लिए बोला तो भी नहीं सुनते हैं मैं तो कहां पक्स गई अच्छी नेंदा रही अरे मेरे सोने दो आजा आजा सोजा मेरे बाजू हाई अभी सुनो बहुत इंफिलेंस से तुम बेलगाम जेल जाकर के डी गैंग से मिल सकती हो परमिशन ला दिया है सच में यह लो है हुआ है अर्य आर्यू है कंए है को जो फ्रीय है खोगा यूपरवालिया पता नहीं हुआरी साथ कौन ये खिल खेल रहा है समझ में नहीं रहे क्यों हाया है हमको तो सब की नजार में कातिल बना दिया है पुलिस वालों ने हमारी जिन्दगी नर्क बना दिया है, और उपर से ये प्रैस वाले, ये हमें और दर्द देने आएंगे क्या, पता नहीं। ये तो हमारी कहानी छापके पैसा कमाने का धंदा है। हम करे तो क्या करे, हम लोग गरीब है न, इसलिए ये लोग हमारे साथ अपनी मनमानी करते हैं। हमारे गाव की लड़कियों से शादी करने के लिए कोई बाहर का लड़का तैयार नहीं हो रहा है, समझें। एक बार उस प्रेस वाली को आने दो, फिर हम उसे बताएंगे। सब अपना अपना फाइदा उठाते हैं। नुक्सान तो हमें ही सहना पड़ता है न। देखते हैं कल। ला मुझे दे। क्राइम रिपोर्टर मैंने आपसे कहाता ने, सब पापी हैं कहीं छुपके बैठे होंगे। कोटी, सूराज, दीराज, सब लोग कहां हो यहां। सर, सबाव रहे, मैडम, इनकी गैंग में एक महिला भी है, यह भी उनके कारणामों में भागिदार है, नीचे बढ़ जा। यहां हुआ है मैं इन सबसे आधा घंटा प्राइवेट में बात करना चाहती हूं मैं यहीं पर रहता हूँ पर्मिशन लेते समय स्पेसिकली यह मेंचन किया था सरr आफ बात समझने की प्लीज़ समझने की कोशिश कीजिए क bounce कि bounce कि हमारी मज़ा कुड़ाएगी तू हमारी मौद के पहले तू हमसे मिलने के लिए आई है ना पेपर में फोटो छापकर हमारी मौद का मज़ा लेगी तू मा डालो इसे मैंने पहले का था कि मैं आपके साथ यहीं पर रुखता हूं लेकिन आपने मेरी बात सुनी नहीं अरे यह लोग इंसान नहीं जानवर हैं इंसान को मार कर उसका खून पीने वाले शैतान हैं यह लोग आपको किसने बोला कि यह लोग बेचारे नहीं आप इंसे क्यों मिलना चाहती है यह बात मेरे बेजे के अंदर तो घुस ही नहीं रही है मैडाम आपने परमिशन क्यों ली खुद प्रदान मंत्री से पर्मीशन लेकर के तुमसे मिलने के लिए आई है तुम लोग उनकी गरदन पकड़कर उन्हें मार रहे थे तुम लोग राक्षसों की अउलाद हो यह सुनो पापियों तुम लोग इनके साथ राक्षसों के जैसा बढ़ताओं कर रहे हो और यह दूसरी ज़गह पर होते हैं तो एसा ही बरताफ करते हैं मैं जानती हुं सुनीं इन लोगों से मिलने के लिए बहुत मुश्किल से पर्मिशन लाइं हूं सर तुम मैं side जानना चाथे हूं जो सब इनके बारे में कहते हैं वह सच मैं इनके मुझ से शुनना चाहती हूं कि इ मेडम मुझे माफ कर दीजे मेडम पेपर वालों की तरह हम आपको भी समझ गए थे गलती हो गई लेकिन हम ऐसे नहीं है हम तो मजदूर है मेडम इन लोगों ने गलत तरीके से अब अंदर डाल दिया छे सालों से यह लोग पेपर में टीबी में हमारे बार में गलत चापते र मेडम आपको गलत समझ के आप पर हमला कर दिया इन लोगों से गलती हो गई मैडम हमें शमा कर दिजे मैडम हमने अपनी जिंदगी में पुलिस वालों से और प्रेस वालों से बहुत दर्द साहाए मैडम हम अपना दर्द आपको कैसे समझाएंगे मैडम हम लोगों को माफ क अगर आप यह दो अभी तक तुम सबको किनगे लोगों ने धोका दिया ये तो मैं नहीं जानती, पर घबराऊ मत, मैंने आज तक जो भी सीखा है, कसम है उस विद्या की, आत्मशक्ती की, तुम्हें धोका नहीं दूंगी. तुम्हारी केस के बारे में बहुत जान लिया है, पूछताच भी कर रहे हूँ. तुम्हारे बारे में जो भी लोग कहते हैं, या फिर ये पोलिस वाले जो भी कहने की कोशिश करते हैं, कि तुम खूनी हो, रक्त पीने वाले शैतान हो, पर मैं इस बात को नहीं मानती. लोग चाहे जो भी कहें, मैं अपने सिध्धान तो पर अटल हूँ. मैं ये तो नहीं कह सकती कि सजा से आपको पूरी तरह से राहत मिलें, लेकिन आप सब पे जो कलंक लगा है, मैं उसे मिटा कर रहूँगी. लेकिन आप सब को सच बताना पड़ेगा. आप समझ रहे हो ना, सच्चाई जानना जरूरी है. अगर आप लोग सच बताओगे, तो इसी सच्चाई के आधार पर आप सब लोगों का भविश्य निर्भर करता है. बताईए. हम लोग बहुत तकलिफ उठा के आए. हमने सारे काम किये, कुली का भी काम किया. आठ साल पहले, अपने मन में बहुत चाहत लेकर, हम लोग हमारा गाउँ छोड़कर बैंगलोर आये थे. हम अपना सारा सामान, कुत्ता, मुर्की, सूवर, सब लेकर शेहर में पहुच गये थे. हमारा रहने का कोई ठिकान नहीं था. अभी कितना बूर जाना है, चल्टी चल्टी मेरे पैर दुखने लगए, यह तो बहुत ठक गई यह जगा ठीक है. तो क्या देख रहा है, चल्टा बादना उपर से, जल्दी यार, जल्टी यार, वह गाउं, यह गाउं, छुप छुप कर हम गाउं से शहर आ गए हैं, अब यहां गाउं हमें कितना साथ देखा, हमें पता नहीं, एक काम कर, तेरा हैंडल चल्टी मुझे मूँ दोना है, चल बहुत तकलीफ सही है भाई, हाँ सही बोल रहे हो भाई, मुझे तो लगता है कि जितना दुख दर्द हम लोगोंने सह है न, वो सारे दुख दर्द ये गाउं हमारे भुला देगा, तुम्हें क्या लगता है, हाँ, तुम सच कह रहे हो भाई, भगवान करे हमारी सारी तकल को रही है है अरे सुन्वे है आरे चल काम पे जा रहा है जल ना मेरी तबियत गढबढ़ है मैं नहीं आ सकती तुम चलो आरे तेरी रात का सोती नहीं दिनबल सोती रहे चल आट के ली कई की आज साम को एक घंटा ज्यादा काम करो तुम लोग पैसे ज्यादा मिलेंगे अरे हम नहीं करेंगे हमें जल्दी जाना है यह तुम लोग जिंदीगी पर कूली बन कहीं रहोगे लेकिन मेरी तेरा मिस्त्री कभी नहीं बन पाऊगे समझे मैं दूसरे लोगों को काम पर बुला हम सब तकलीब में है सहाब अगर आप काम दोगे तो बहुत महरवानी होगी हम पर देदीजिये साब काम तुम लोग पहले काम कियो हो क्या जो भी काम दूंगा करोगे क्या है यह मनी इदर आप इन सब को काम पर लगा दो कुछ लोग उधर चले जाओ और बागी मेरे साथ चलो चलो चाहों है जल्दी खा लो नहीं तो तुम लोग खाने में ज्यादा वक्त लगाते हो जल्दी खाके काम पर लग जाओ चलो बाहर कुछ स्पेसल खाना खाके आते हैं बाहर स्पेसल खाना खाने जाएंगे न तो यह लोग मुझे स्पेसल ट्रेंड में घाओ भेज़ देंगे मैंने जाओंगा तू जाओ अरे दादा इन लोगों से पहले खाकर आप वापस आ जाएंगे चलो आओ मेरे साथ भू खाने वालों को इस तरह से मत देखने तो भूख ज्यादा लगी शाम को हम काम करने के बाद जो पैसे मिलेंगे उस पैसे से खाना बनाके खाएंगे सुबा से कुछ भी नहीं खाया बहुत भूग लगी है सिंदगी पर हम्दोर मेनत ही करते रहेंगे खाना कब नसीब होगा लो पीलो चलो बहार जाके देखते कुछ खाने के लिए मिल जाए हम सब खाना कैसे मिलेगा है मैडम हमें कुछ काम दे दो उसके बदले खाने दे तो पैसा नहीं चाहिए चलो यहां कोई काम वाम नहीं है रोज की रोज आ जाते चलो भागो यहां से में में वह चानर क्या करो भीख मांगने आ जाते हैं भीख मांगने आ जाते हैं करेनल में चाहिंद में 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 अंच मैं में साथ मैं मैं इस गवार आइए और कों थॉल लुक कुछ ढी mist अलगे बहुत भूग लगी है खाना खाके तीन दिन हो गए ठीक है जो बाहर का कार है वो साफ कर दो हाँ ठीक है और हाँ गार्डन भी क्लीन करो हाइड नहीं मैंने पहले कहा था कि मैंने रहूं गा यहां कोई काम नहीं करेगा यहां अबा बाहर काना काने के लिए जो गय थे वह अभी तक आयक्यों नहीं ये लोग आ गए है खाने का टाइम खतम हुए आदा घंटा हो गए तुम लोग काम धाम जोड़के कहां चल गए थे सहाब आच के दिन हमें माफ कर दीजे हमने खाना नहीं लाय था खाने के लिए हम थोड़ा दूर गए इसलिए देडर हो गई आप UK लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं था न तो हम तुम लोग बाहर से भीक मांगे कुछ खा के आए साहब ठीक है तुम लोग जल्दी जाके काम शुरू करो तुम लोगों की बनेसिभी है कि भीक मांग के खाना खा रहे हो चलो जाओ मोहन सब तीन दिन में ये दूसरा इंसिडेंट है येस सर्थ को के चलो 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 लाइन में खड़े रहो यहां इतनी भीड क्यों है कुछ नहीं पता पुलिस में आई है चलो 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 साइट में खड़े रहो भाई हमारे यहां से जाने के बाद कुछ हुआ क्या क्या है क्या हुआ है एक लेडी का यहां मर्डर हुआ है जिसका सोना चांदी रूपिया पैसा सब लुटकर लेगा है अब बहुत समॉआ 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 एड़र में से शरुड़ से रड़क एार अर्भक एारी ने शरुड़ कि भूर में स अरुड़र्स अरेर वीज उर णाव कि अज जरुड़रियाद्स कर दो कर दो सुनो प्रताप सर ये क्राइम टीम स्निफर डॉग और अपना फॉरंसेक डिपार्टमेंट सब को इमीडियेट इंफॉर्म कर दो ठीक है सर इस मडर को देखते हुए शहर में जितने भी मडर हुए हैं सब एक जैसे हैं जी सर गॉट इट बिल्कुल हाँ दोपर में ये घरवाले ने हमें खाना दिया था लेकिन अभी हो एए साब इधर आप हुँआ क्या नाम है तेरा हम कौन है साब क्या काम करता है नंदू कुली साब मैं यहीं पास में काम करता हूं साब जब तुम लोग खाना खा रहे तो उस समय यहां कोई आया था क्या नहीं आया था साब हमारा काम खतम होने के बाद हमें खाना कहिला था साब कब तक ते तुम लोग ठीड बजय से वाने दो बजय तक साब परताब यह मडर केतने बजह हुआ था 2 से 20 बजह हुई था सार है है अच्छा ऐझ काarna खाके तुम लोग कहां गय थे खाना खाने के बाद हम लोग साइट पर चले गए थे साब याद करो जब तुम लोग खाना खा रहे थे शायद उस समय कोई घर पर आया होगा नहीं साब कोई नहीं आया था और कुछ पूछना है साब अधीक है जा प्रता एक घंटे में आता हूं तब तक तुम सारा काम खतम करो जाएं क्या हुआ कफा गाड़ी स्टार्ट नहीं और ये स्टार्ट नहीं हो रहा है इसल्व गया Independence की हालत बड़ बड़े कैस सॉलब करेंगे लेकिन गाड़ी की हालत ऐसे रहेगी अस्ट और क्लच दबाओ जी सब लगा क्लच फोड़ो हुआ ठीक है सब मेरी थैली में पैसा रखा तक हा गया मुझे क्या पता कौन ले गया अरे तुह लिए अरे इसने पैसा खर्चा कर दिया होगा अब मेरा नाम ले रही है सुनो तुमने इस सूर को बांद के क्यों रखा है इसे खोल के रखोगे तो इदेवदर घूमेगा बांद के रख किया फायदा चलाट कुछ भी करके उसको पटाना जोरूरी है क्या रहे पानी लाने में इतना वक्यों लगा बहुत मुश्किल से लिला है क्या हो गया इसे आज मेरी परताबिया थोड़े ठीक नहीं लग रही है लो ऐसे रहेगा तो खुश रहेगा क्या इसको खुला छोड़ दो इसको इसे बांध के रहेगा इसकी दव्यर्य रही है और मां से मिलेगा तो खुश हो जाएगा ये छोड़ दे तुमारी बात मानकर अगर छोड़ दे और वापसने आएगा तो क्या करोगे अरे ये पागल हम ने खाना खा लिया है इसने खाना नहीं खाया इसलिए बिमार नहीं चोड़ दो यार मैं नी जाऊंगा इससी ने जाकर कहीं छोड़कर आ जाते हैं ए ऐ छोटे अरे तुम हमको यहां पर क्यों लेकर आया है क्या काम है यहां पर हम लोग को सिधा घर जाना चाहिए कि इदर आज़ा इदर आज़ा है कि या इस वक्त तुम लोग कहां से आ रहे हो हम लोग फिल्म देखकर आ रहे हो इस तरफ कहां जा रहे हो अपने जोपड़ी की तरफ जा रहे हो कि टिकट देखाना कहां रहे है टिकट कहां अ फिल्म देखने गए होते तो टिकट देखाओगे न हां इस बिठा गाड़ी में यह देखी दोनों को बिठा यह यह रहा यह रहा पास टिकट पहले देखाते तो क्या होता है चल गाड़ी में बैठ यह तो लोगों को गाड़ी में शोड़ेता हूं अधा यह चलो ए छोपरे साथ कितने सालों से यहां रहते हो एक महीनी से साथ कौन लाया था तुम्हें काम जहां मिलेगा हम लोग वहीं पर रुख जाते हैं साथ हम वारे पस काम नहीं ता हम यहां रुख गए साथ कोई यहां पहचान वाला है क्या नहीं कोई नहीं है तुम लोग कितने लोग रहते हो साथ हमारे साथ कृष्णा शिवानी मुना और टोटल कितने लोग रहते हो कुल मिलाके तेहरा लोग रहते हैं साब हम सब साब रुको ना यह गाड़ी रुको ओके सार यहलो साब नहीं चाहिए यहलो नहीं चाहिए यहलो नहीं दन्यवा साब मूँ कर देख बुड़ा रहा है कि आने में इतनी देर क्यों हो गई है अरे अभी तो और देर हो जाता है पर उस पुलिस वाले ने अपनी गाड़ी में हम यहां छोड़ा है क्यों क्या हुआ अरे पिच्चर देखने गए थे ना रास्ते में रोक लिया पुलिस ने बोले पिच्चर का टिकेट दिखाओ मुझे याद नहीं था उन्होंने हम दोनों को रास्ते में मारना शुरू कर दिया बाद में मुझे याद आया टिकेट तो मेरी जेब में दिखा दिया अरे बुड़े को क्यों मार खिलाया तू खाता तो चल जाता था अरे यह पोलीस वाले ह हम घरीबों को चोर समझते पैसे लूटते हैं मैं बहुत चालाग हूँ पॉलीस वाले ने हमको 100 रुप्या दिया और उस पैसे से अदम यह लेकर आया हूं यह देखो हमझे जड़क पर रहने वाले लोगों के साथ कोई महरवाली नहीं करता कोई हमारी मदद भी नहीं करता है इतना ही नहीं कोई पानी भी नहीं देता हमें उस बेचारी प्रफेज ने हमें रहम खाकर हम सब लोगों को खाना खिलाया था और पता नहीं कि शैतान ने उसकी जान ले ली यह तो उसके सब बहुत हुआ चेह बहुत हुआ अ क्या हुआ जा हुआ W इसनीलणतो हो जाल आगा भानल हो एका आए अट्षिए पट्टी लगा पट्टी लगा पट्टी लगा अट्टी इन्हें किसीने अंदर कतल किया है और लाशे बाहर लाकर डाल दी है प्रफॉटोग्राफर, इनकी फोडो ठीक से कीचो, ओगा सर फेस पॉफेक्ट्ली आना चीए, ओगा सर पता चलनी जी फेस, ओगा सर एविडेंस को कलेक्ट करके बॉडी को इमीडियेट पोस्माटम के लिए भेज़ दो, जी सर, क्या कर रहे हैं, अरे दर सो ठीक से लूँ ना, जी आए, जी आए, मोहन, सर, फार मिल्टिस फिनिश करके स्टेशन पर आ जाना, ओके सर, अरे जाना, जी आए, उस आदमी को और उस आउरत को इसने खत्म कर दिया, वह, क्यों तो कर रहा है, अगर को तकलीब हो रहा है, तो तो थोड़ा पानी पी ले, अरे ये तो सही नहीं हुआ, कुछ ना कुछ तो करने पर दो, हुँआ, क्या कर रहा है, कुछ नहीं होगा, समझा, मासा लेगा खा, सब कुछ सही हो जाएगा, अरे, बहुत तकलीफ हो रही है, जरा सा चोर लगा के, सब निकल जाएगा, यहां प्रेशर मत निकाल देना, अरे, मुख्य मंत्री जैसा प्रेशर देगा, मुख्य मंत्री, तुम लोग हमेशे मजाग करते हो, तुम लोग को मजाग की सूची है, बताओ मैं क्या करूँ, अरे, अरे, अलै है, सोर से, शर्द देना होगा तब मुझाएगा, अ अबे, हाँ, अए आधिए हैं अधिया भात निगल यहां उश्या अधिसे डर्द हो रहा है तो उश्या उटा रहा हूं मैं तुम्हारे लिए कुछ करता हूं मैं करता हूं मैं जा कर आता हूं तुम अपना ख्याल रखो मैं आता हूं तुम चिंदा बद करो मैं आता हूं इह बाग क्यासे जाए मांगुथ नहीं मांग रहा हूं मैं दिखा तुम इसे बेचने के लिए Achum تुम मेरी है है शकल अपनी मेरे पास झांगुषी होते तो मैं सच बोल रहा हूं मुझे ये मंदिर में से मिली ये मंदिर में मिली दी तुझे हाँ साथ कितने रुपए चाहिए आप सोच समझ के दे दीजिए नो साथ 200 रुपए दूँगा चलेगा क्या देजिए साथ तरह मैं आपको फोन करने जा रहा था यह अंगूठी लेकर कि मुझे मंदिर के पास से मिली यह देखें यह से बेचना चाहिए था यह चोर यह सब्सक्राइए चोर नहीं हुआ इसका चहरा कहीं देखा वह लग रहा है सर उस दिन रात में जब हम लोग पेट्रोलिंग पर सड़क पे खड़े थे वो लोग फिल्म देखके आ रहे थे ओके सर उनमें से ये एक है ओके वो फाइल अच्छी तरह से चेक करो जी सर्थ झाल झाल पके सर उनमें पेवारो इसे कहां से चोरी किया और तुम्हारे साथ कौन-कौन है और पाकी सोना कहां चुपा के रखाये जल्दी बता मैंने चोरी करके हर चोर अपने आपको बेगुना ही समझता है यह हम जानते हैं सच बता दे तो तू बच जाएगा अब बोल मैंने चोरी नहीं कि सर अबुठी मुझे सड़क से मिली थी सर यह बिचारी दर्द से तडब रही है काम करकर के इसे कितनी तकलीफ सहनी पड़ती है हमें किसी भी हालत में से अस्पतार ले जाना चाहिए नमस्ते नमस्ते तीन दिन से देखाई नहीं दे रही हो उसे पैर में बहुत चोट लगी है साहब वो दर्द से तडब रही है और तेज बुखार भी चड़ा है उसको टिकनेस का इंजेक्शन दिया था वो क्या होता है साहब अरे कैसे जाहिल हो तुम लोग टिकनेस का इंजेक्शन नहीं जानती हो इतना बड़ा कीला पैर में घुस जाने से पैर खराब हो जाएगा समझ गई डॉक्टर के पास जाने को बोलाता उसके पास जाओ वो दवा इंजेक्शन दे देंगे जलने लेकर जाना पैसे वैसे देने की ज़रुवत नहीं है उनसे मेरा नाम कहना जा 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 पहाँ जा जा जाएगा मेर कहना जा związ дорог जाएगा से वो डॉक्तर उसे इंजेक्शन दे देगा वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी वो खार भी उतर जाएगा ए बगवान हमारा सब समान कहा है क्या हुआ सुवर भी वहान है कोटी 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 कहां मर गया है अध्या जर्ण काईर आध्या हाँ तो को अजन पू़र हमारे पास là investigators अब हमें काम लेंगे दीरे दीरे हमारी सब दूख का श्क सब कुछ खतम हो रही थी उपरवाला का खेल देको हमारे साथ ही सवेसा हो चब सब कुल ठीक हो रहा था तब उसको उसको ही क्यों लेके गए उपरवले प्रग्या के इलाज के लिए हमारे पास पैसे ना हूने की वजए से मर गई भूब हो रहा हूं कि हम जैसे गरीबों के सांध कि हम जीसे तो अच्छा है कि मैं मर जाओं यही सोच कर वह भर गई जीने का कोई कोई रास्ता नजर नहीं आरहा क्या कुछ पी समझ नहीं या अब कर दो ने देर चेसी गाड़ी में जालो से लो उत्रो इंथरो प्रेव चलो चलो आंदर इचलो इनको तलके चलो आविवेजा शुरू एट चलो सब लोग बैठो वहां बार बैठो चलो चलो उतर उतर जाके बैठो अरह उसे यहां बैठो आराम से ठीक तो हो ना कि अधर शाब हमें यहां क्यों लाए हो हमने कोई गलती नहीं किया हम हाथ चोड़ते आपके शाब हमें चोड़ दीजेमिया से दूर चले जाएंगे तुम लोगों को यहां क्यों लाया है यह बात तुम्हें पता नहीं न तो चुप चा बैठे रहो एक तो वैसे हमारा दिमा चुप चाप खाना के यहां पड़े रहना भागने की बिलकुल कोशिश मत करना क्योंकि यहां पांच किलोमेटर तक कुछ भी नहीं है समझे क्या अगर भागने की कोशिश की तो एंकाउटर कर देंगे मनों वाओ टिंगू है उसे भी लेकर आना दर्द हो रहें क्या पता हुए हमारा साप इनने लेकर आने के लिए क्यों बोल रहा है मुझे कुछ समझ में यहां तो बहुत मारा है साप दस में कुछ नहीं किसाभ मैं कुछ नहीं कर सकता यह के सहाब के आथ में हैं तुमने क्या किया मुझे क्या पताtest मेरी वात समझो कर दूटी भी खतम हो गई तुम लोगो का दर्द मुझसे नहीं देखा जा रहा कि आपका अपका इस प्राइब को यह से मार रहे आप साथ यह का अगा जया है साथ यह गलत कर रहे आप साथ बीज़ दूसा कर तो जोड़ दिजिए आविल से पचाले के आप अपने कोई गुना नहीं किया साब को चलो उपर जल्दी रह जलो उपर है जल्दी जलो जल्दी चलो उपर जाना एज़ जल्दी पूक है कि ते ये चलो बोलाना ये जल बने देखा यह जल्दी जल्दी चल जल्दी आगे चल बैठ जाओ आपे बैठ जाओ आपे बैठ कपड़े निकाल कपड़े निकाल निकाल जल्दी तरड़ी लोंगी निकाल जल्दी लोंगी निकाल कि यह जाओ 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 यह जाओ आपके इसाओ नहीं जाओ आपके पिछे मोड़ आप उपर कर नुद्याओ इस वड़े रहो अगर तेरे मुझे कोई आवाज निकली तो ये सब मरेंगे समझ में आयो ये भी मरेगा के अगर ये जब पिलना अगर साल ये आज आखी अयो खाल को कि अरुका जो आज अऊ तो चॉड़ दिन जहां तुक्रण तुक्रण दूलाना चले थे डरा तर जल जाके खड़ा होजा जल फिर फिर होजब ट चाहल जाकर फिर चाहल जाकर वहाँ थे दर दे कि मुड़ पीछे कि बोला ना पीछे मुड़ने को पीछे मुड़ पीछे मुड़ सीधा खड़ा हो जा आवाज नहीं आनी चाहिए आवाज नहीं आनी चाहिए साथ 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 प्रताप सर यह लोग ऐसे अपना मुह नहीं खोलेंगे कोई दूसरा तरीका डूंडो ओके सर एचलो है लुग है लुग है लुग है अधिक कर लोग है अधिक को बता देते हैं चलो कि अधिक को लुग है मैं हुआ है गहाल साथ आप हमें आख लेकर आए यह तो अब को पता ही चल गया होगा नज आपको जो आंगूटी शसके हांतों में मिली थी ना वो तो इस असे मंदर में मिली थी हम तो पेट पानने के लिए कुली का काम करते कोई काम नहीं था इसलिए भीक मागते थे साफ अपने चोरी मिल्कुल नहीं कि साफ हम चोर नहीं है अंगूठी मिल गई लेकिन बाकी सोना सब कहा है पता नहीं मुझे तो एक अंगूठी मिली थी मंदिर से सारा सोना चोरी हो गया तुझे सिर्फ अंगूठी कैसे मिली अभी भी समय है सही सही बता दे साप, समझ गया मैं मैं समझ गया वो सारा सुना देविस्थल वाले मंदी से मैंने ही चुराया था लेकिन आप इन सब को यहां क्यों ले आए इनको छोड़ दीजे साप मैं आपके हाँ छोड़ता हूँ छोड़ दीजे छोड़ दू हाँ साप हाँ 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 प्रुड़ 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 झाल रुड़ गया ऐफ पानी करो भुड़ प्रुड़ पॉल अबर शेघ्ञ एगदम पान अपल ना पानी साब पानी पानी पान एए इतनी देर से पानी मांग रहा है पानी को नहीं देते दो लोग अब शुब नुट अब हुआ है क्या है अब हमें काना कि लाते हो हमारी क्या गलती है हमें छोड़ दो आपका क्या बिगाड़ा है कुली का काम करके अपना गुजारा कर रहे हैं क्यों लाएं और हम पर क्यों अत्याचार कर रहे हमने क्या क्या है साधा जानने वाला रिस्टिदार कोई भी नहीं है साधा हमारा शहर गाव छोड़कर अब यहां काम क्या है हम ने को उपना से गलती कर दी सावाव अम वह बान रहे हैं हमारे पीछे कोई रोने वाला कोई रोने वाला भी नहीं है हम अपना पेट बरने के लिए को करते हैं हमें तुम्हारे जैसे लोगों की जरूरत नहीं है हम जो कह रहे हैं हमारी बास सुनिये हमारी बास सुनिये साहब हमने कोई गुनार नहीं किया हम पर्याह कि वालत्या जान किया रहा है हमारी मत सच वाला भी कोई नहीं है तुम लोगों को देखकर मुझे बहुत ही दूख हो रहा है एक बात मेरी मानोगी तुम कि क्यों आप लोग फालतों मार खाओ रहे हो वह जो बोल रहे वो मान जाओं ना हमने चाहरी की ही नहीं कभूल करो पूल रहे हैं क्यों कभूल करें बताईए से कि दूस्रुल ने किया कल्ति हो सब हम पर गल्mana रहे हम चौर नहीं है हम कोई मदद करने वाला नहीं है अगर हम लोगों ने उनकी बात नहीं मारी तो हुआ हम सब जान से मार डालेंगे साब हमने कुछ नहीं किया साफ फिर भी हमार रहे हैं हम सब को मार डालो साफ तुछ लोगा आप बल डाले हैं और आपको सजा दे रहे हैं यह को शाण नेया है साफ हम चोर है पता चला तो लोग हमें जिने नहीं देंगे हमें चोर-चोर कहने से अच्छा है हमें खतम कर दिजिए साफ हमें हमें जान से बड़ा मान और इज़त है हमें मार डालिये साफ हम लोग जीना नहीं चाहते हैं साफ हमें मार डालिये जल्दी से हमें मार डालिये साफ ओ साब आप भी बचा सकते हम कुछ तो कीजिए साफ साब सर नमस्करार सर क्या है सर मैं 10 दिनों से इन लोगों को देख रहा हूँ सर सर कोई दूसरा होता तो इतने टॉर्चर के बाद मांजाता मैंने भी इन Вас लेकिन किसे ने खाना मांगा नहीं सर मुझे इन से बात करने से पता चला सर उन्हें अपने मरने से ज़्यादा मान और गौरों की चिंता है आप चाहे कितने भी कोशिश कर लो वो नहीं मानेंगे तुम्हें जो बताना था बता दिया अब जाओ एक रिक्वेस्ट है सर क्या है ये बहुत अच्छे लोग है सर इने छोड़ दीजे प्लीज ए जाओ सर ओके सर जस्ट टॉंटी फोर हर्स मना लोगा प्लीज एक बताना था लोगा ये बताना था वो ग्ठाव प्ली एघ ये जाओ एडिया जाओ जढुरम एड लोगा है जोड़ दीजे साब अभी तक शांत रहकर मैंने बहुत बड़ी कलती की अब दिखाता हूं मैं तुम्हें जल रुप कहां भागती है आज मैं तुझे जिन्दा नहीं खड़ूंगा मेरी इज़त को तार तार कर दूंगा तुम्हें तुम्हें इतने दिन से बेवकूप बना रहा तुम्हें आज मैं तुछे रिखाव कर पूंगा तुम्हें फुम्हें टार का क्युम्हें जला हुवसे बेखाव कर बबन अब आप यह लुए है कर दो आप अब जो कर लोग एक यह थैट करेंगे साफ ऐसा बस कर दो मेरी बात मानोगे एक इनसान को जानवर बनने के लिए तुमा के लिए काफी हो हुआ हbildung मेरी बनने के लिए इनसानले घंसास्ञ ऑ्राइब झाल औी Üँग चरण ऌ पर झाल दुमार के लिए औ। झाल झाल